StockInNews की हमारी लिस्ट तैयार है, नतीजों का सीजन है, कहां कहां न-, नजर रखनी है सब पर बात करने के लिए मेरे सहयोगी वरुण दुबे इस वक्त मेरे साथ स्टूडियोज में जुड़ चुके हैं। वरुण गुड मॉर्निंग। वैसे तो there is nothing good about this morning, लेकिन जरा बताइए नतीजे वीकेंड पर जो कंपनियों ने पेश किए कैसे रहे?
हम्म हम्म नॉट ग्रेट इनफ, इतने खास भी नहीं थे कि जो आपके मार्केट को सपोर्ट करे।
ओह
और सबसे उसमें पहले तो Reliance दिग्गज, इसके नतीजे थोड़े बहुत अनुमान से मिस हुए हैं।
अच्छा,
रेवेन्यूज करीब 12% के आसपास बढ़े हैं, लेकिन मार्जिन देखिए 15.6% का अनुमान था, 15.1% पे आए हैं, वहां पे एक मिस देखने मिला है। और मुनाफा जो है 18,021 करोड़ पे आया है, 20,540 करोड़ से घट के हमारा अनुमान 20,400 करोड़ के आसपास का था। इसके अलावा लेकिन जियो का कारोबार जो है वहां पे प्रदर्शन अच्छा देखने मिला है, क्योंकि आरपू जो है 151.6 से बढ़कर 167.6 पे आए हैं, यानी करीब 10.5% के आसपास की बढ़ोतरी है, जबकि 5% के आसपास की बढ़ोतरी का अनुमान लगाया जा रहा था। तो जियो का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, उसके चलते देखते Reliance पे क्या इंपैक्ट होता है। और हाँ, इसका इंपैक्ट जो है बाकी टेलीकॉम कंपनीज पे भी होगा, इसके लिए वहां पे भी आप नजर रखेगा। Tata Power अच्छे नतीजे हैं, ठीक ठाक नतीजे हैं, अनुमान से बेहतर है। यहाँ पे कंपनी की जो रेवेन्यूज है उसमें करीब 15.5% की बढ़ोतरी है, मार्जिन 15% से बढ़ के 15.6, जबकि 15.7% का अनुमान था, तो अनुमान से थोड़ा बहुत मिस है। मुनाफा जो है 632 करोड़ पे आया, 454 करोड़ के आसपास का अनुमान यहाँ लगा के चल रहे थे और कंपनी ने एक रुपये पचहत्तर पैसे का डिविडेंड का ऐलान किया है। Navin fluorine stable set of numbers है, मार्जिन 25% से गिर के 23%, आय 22% बढ़ी है और मुनाफा फ्लैट 75 करोड़ पे आया है, छह रुपये प्रति शेयर के डिविडेंड का ऐलान किया है। शिपिंग कॉर्पोरेशन, कॉर्पोरेशन मार्जिन यहाँ पे डाउन है, 25.5% से गिर के 24.9%, रेवेन्यू 50% बढ़े हैं, मुनाफे में भी करीब 77% के आसपास की बढ़ोतरी है, 86 करोड़ से बढ़कर ये करीब एक सौ डेढ़ सौ करोड़ के आसपास निकल के आया है। वही कंपनी ने 33 पैसे प्रति शेयर के डिविडेंड का ऐलान किया है। ग्रीनवेल नॉर्टन रेवेन्यूज 10% बढ़े हैं, मार्जिन गिरे हैं 22.2% से गिर के 22.1%, मुनाफे में 13.5% के आसपास का बढ़ोतरी देखने मिली है। बारह रुपए प्रति शेयर के, अ, डिविडेंड का ऐलान किया है इन्होंने और एक कंपनी में 122 करोड़ में ये हिस्सा भी खरीद रहे हैं। बजाज कंज्यूमर्स वीक है, इनका रेवेन्यू जो है 12% गिरे हैं, मार्जिन जो है उसमें भी गिरावट हुई है, 24.8% गिर के 15.9%, मुनाफे में 34.5% के आसपास की गिरावट हुई है। चार रुपए प्रति शेयर के डिविडेंड का ऐलान किया है। बीएलएस इंटरनेशनल अच्छे हैं, रेवेन्यूज 75% बढ़े हैं, मार्जिन 7% से बढ़ के 13.5%, मुनाफा जो है उसमें करीब करीब 50% के आसपास की बढ़ोतरी है। और इसके अलावा शेषशाही पेपर मिक्स नतीजे हैं, रेवेन्यूज बढ़े हैं लेकिन मार्जिन भी यहाँ बढ़े हैं, 10.5% से बढ़ के 16.8%, मुनाफा जो है उसमें करीब 11% के आसपास की गिरावट हुई है। ढाई रुपए प्रति शेयर के डिविडेंड का ऐलान भी इन्होंने किया है।
पॉइंट टेकन। वरुण अब जरा ये बता दीजिए आज के लिए ब-, महत्वपूर्ण ट्रिगर्स कौन से हैं और खबरों के दम पर कहां एक्शन दिखेगा?
हम्म ओके, ट्रिगर्स में तो आज UPL के नतीजे आएंगे तो वहां पे नजर होनी चाहिए। इसके अलावा Dalmia Bharat एफएनओ में जीएनएफसी और पीवीआर, यहाँ पे आपकी नजर होनी चाहिए। एक लिस्टिंग होने वाली है आज, कैंपस शूज की लिस्टिंग होगी। इशू प्राइस जो है टू नाइनटी टू रुपीज प्रति शेयर का है। याद रखिएगा इसका सब्सक्रिप्शन जो है 51.75 टाइम्स हुआ था। LIC का IPO इसका आज आखिरी दिन है। सैटरडे संडे भी आपको याद होगा कि आप LIC के IPO के लिए अप्लाई कर सकते थे, काफी सारे बैंक्स खुले हुए थे।
टोटल सब्सक्रिप्शन जो है 1.79 टाइम्स हुआ है। रिटेल ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है, 1.59 टाइम्स के आसपास जो है रिटेल का हिस्सा बनाया भर चुका है और पॉलिसी होल्डर्स जो है उनका हिस्सा 5.04 टाइम्स भरा है। तो यहाँ पे आप नजर रखिएगा। एल एन टी इन्फोटेक और Mindtree, वैसे तो मार्केट को लग ही रहा था ऐसे कुछ ऐलान आएगा, लेकिन फ्राइडे को आफ्टर मार्केट्स L N T Infotech और Mindtree के बीच जो मर्जर है उसका ऐलान हुआ। Mindtree के 100 शेयरों के बदले एल एन टी इन्फोटेक के 73 शेयर जो है वो मिलने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं इस मर्जर के चलते इस कंपनी पे आपको नजर रखनी है। 9 से 12 महीनों में जो पूरी डील है वो पूरी होने वाली है। इसके अलावा बैंक्स अपने लेंडिंग रेट बढ़ा रहे हैं, HDFC लिमिटेड ने भी बढ़ा दिए हैं। होम लोन 0.3% से महंगा हो चुका है और इसके अलावा Canara bank, PNB, PNB housing, India bank, Indian bank, इन सब ने बढ़ा दिए हैं। ऑयल मार्केटिंग कंपनीज पर नजर रखिएगा क्योंकि देश भर में जो एलपीजी सिलेंडर है, घरेलू एलपीजी सिलेंडर, उनके दाम जो है अब पचास रुपए से महंगे हो चुके हैं, बढ़ चुके हैं, हजार रुपए के आसपास पहुंच चुके हैं। एमएनएम रिस्ट्रक्चरिंग कर रिस्ट्रक्चरिंग की जो खबरें थी उसके ऊपर कंपनी का बयान आया है कि हम ऐसा कोई प्लान फिलहाल तो नहीं कर रहे हैं। ल्यूपिन दो दवाओं के लिए इस कंपनी को यूएसएफडीए से मंजूरी मिली है। औरंगाबाद की जो फैसिलिटी है उसमें ये दवाई बनाई जाएंगी। करीब करीब बयालीस करोड़ के आसपास, बयालीस करोड़ डॉलर के आसपास का यूएस में इसका मार्केट है। इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक और इक्विटास होल्डिंग पर नजर रखिएगा क्योंकि वॉलंटरी अमालगमेशन को आरबीआई से एनओसी मिल चुकी है। इसके अलावा रियल एस्टेट कंपनीज यहाँ पे नजर रखिएगा क्योंकि गुजरात हाईकोर्ट का रियल एस्टेट की जो जीएसटी है उस पर एक अहम फैसला आया है। फैसले से घर खरीदार जो है उन पर जीएसटी का जो बोझ है वो कम होने वाला है। हाईकोर्ट ने कहा है कि जमीन लागत ज्यादा होने पर जीएसटी के केवल वन थर्ड जो है वो डिडक्शन ही देना गलत है और बड़े शहरों में कई बार प्रोजेक्ट की लागत में जमीन का हिस्सा जो है वो सबसे ज्यादा अधिक होता है। तो इसके चलते देखते हैं कौन सी रियल एस्टेट कंपनीज आज रिएक्ट करती हैं।
चलिए, तो खबरों के दम पर ये वो stocks हैं जिनका भी वरुण ने जिक्र किया। यहाँ पर आपको आज के ट्रेडिंग सेशन में रखनी नजर। शुक्रिया वरुण वो पूरी डिटेल रखने के लिए।